नेपाल की प्रिधान मंत्री पुष्प कमल देहल ने ट्वीट किया नारायन मुंगलिन सडख खंड पर भूस खलन में पस के बह जाने से लगवक 5 दर्जन यात्रियों के लापता होने के रिपोर्ट और देश के विवन हिसो में बाड़ और भूस कलन के कारण समपत्तियों के नुकसान में से मैं दुखी हूँ बहुत मैं अगरे प्रशाशन साही सरकार की सभी एजन्सियों को याथियों की खोज और प्रभावी बचाओ के नर्देश देता हूँ